हेलो एंड वेलकम, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं Yt Manoj Kumar. फ्रेंड्स, आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे सेवन जी सर्विस। जहाँ फ्रेंड्स, आप सबको ये लगता होगा कि जबकि भारत में फाइव जी सर्विस अभी तक फाइनलाइज हुआ नहीं है, अब सिक्स जी और सेवन जी सर्विस कौन सा ऐसा देश है जो प्रोवाइड कर रहा है। फ्रेंड्स, आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे कौन सा ऐसा देश है जो कि जापान से आगे निकल चुका है, जो कि सेवन जी सर्विस देने वाला है। यू कैन इमेजिन उस देश का टेक्नोलॉजी कैसा हो सकता है, भारत से भी ज़्यादा, जापान से भी ज़्यादा, चीन से भी ज़्यादा, अमेरिका से भी ज़्यादा। So let's get started. Friends, जानकारी के मुताबिक अभी ऐसा एक देश यदि हम बात करेंगे, at the moment we see that only Norway provide people with speed reach seven G. यानी कि फ्रेंड्स, यहाँ पे चीज़ ये हो रहा है कि सेवन जी सर्विस लॉन्च हुआ नहीं है, बट norway में जो स्पीड मिल रहा है वो सेवन जी स्पीड के बराबर है। जी हाँ फ्रेंड्स, यदि मैं स्पीड की बात करूँ सेवन जी और इवन एट जी, तो यहाँ पर इलेवन गीगाबाइट पर सेकेंड की स्पीड आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स, जो कि अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है। फ्रेंड्स, इसमें एक और एक दिलचस्पी बात यह है कि करंट पॉपुलेशन ऑफ norway की यदि हम बात करेंगे पचपन लाख पंद्रह हज़ार चार सौ उनसठ, जो कि सितंबर छब्बीस दो हज़ार बाईस के आंकड़े के हिसाब से, और ये यूनाइटेड नेशन डेटा ये बताता है कि पचपन लाख पंद्रह हज़ार चार सौ उनसठ लोग इसमें है। आज कंपेयर टू यदि हम सोचेंगे कि भारत की पॉपुलेशन आज कंपेयर टू की norway की पॉपुलेशन, तो कितना हो सकता है, यू कैन इमेजिन। बट यहाँ पे यदि मैं बात करूँ इंटरनेट की सर्विस और यहाँ पे जो हाई डेटा इंटरनेट स्पीड मिल रहा है 11 gigabyte per second, you can imagine. जब आप अभी हम थ्री जी फोर जी सर्विस में चल रहा है, फाइव जी लॉन्च होगा आज पर Yt Manoj Kumar चैनल की अपडेट के हिसाब से अक्टूबर में फाइव जी लॉन्च होने वाला है। और वही चीज़ norway में के बात करेंगे अभी हाल ही वी आर मतलब ट्वेंटी टू सेंचुरी में ये इलेवन गीगाबाइट पर सेकेंड दे रहे हैं। यू कैन इमेजिन कि इनका टेक्नोलॉजी कितना अच्छा होता है। जितना जितना कंट्री मैंने आज कंपेयर टू बताया, चाइना, जापान, हमारे देश भारत, बाकी जितने भी टेक्नोलॉजी वाला देश है उसको पीछे छोड़कर आप मतलब norway आगे निकल चुका है। ऐसे ही तमाम अपडेट के लिए friends hit the bell icon, never miss, click on all. तब तक के लिए friends keep watching YT Manoj Kumar.